अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी मेरी टू फैमिली? इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे। तो न्यू ईयर आने वाला है तो न्यू ईयर स्पेशल कुछ तो बनता ही है।
होंगे तो आप समझ रहे होंगे कि आज हम गाजर का हलवा बना रहे हैं। नहीं नहीं, हम आज कोई नई डिश बना रहे हैं और गाजर के हलवे को भी भूल जाओगे अगर आप एक बार ये बना लिए तो। अब विंटर सीजन है तो winterspecial तो कुछ बनता ही है। तो मैंने सभी गाजर को धो के अच्छे से इसको छील लिया है और तो ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा मैंने कट कर लिया है। अब जो बड़े वाला कर्सर है, जो मोटा वाला होता है, उससे हम क्रश करेंगे। तो मैं इस तरह से सभी गाजर को क्रश कर लेती हूँ। और गाजर मैंने ली थी 500 ग्राम, तो सभी को मैंने क्रश कर लिया इस तरह से। अब मैं साइड में रख देती हूँ। और अब मैंने रख दिया पेन और मीडियम फ्लेम रखी है गैस की। अब बनाते हैं इंस्टेंट मेवा। तो मैंने एक कप लिया है मिल्क पाउडर और हाफ कप लिया है मैंने दूध। तो इन सभी को डाल के और इनको चलाएँगे जब तक ये अच्छे से घुल नहीं जावे। और आँच मीडियम फ्लेम ही रखनी है, फुल नहीं, नहीं तो हमारा जो मावा है वो जल जाएगा। तो अब इसको चलाते रहेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, इसके लम्स सब मिटाने हमें। तो इस तरह से मैं चलाते रह रही हूँ। पाँच से छः मिनट लगेगी इसको बनते हुए। और अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है और आप मावा मंगा सकते हैं फीका वाला, तो वो भी आप डाल सकते हैं। दस मिनट में बनने वाली रेसिपी है, फटाफट बन जाएगी। एक बार आप बनाओगे तो आपके घर में बार बार डिमांड आएगी इसकी। आप अगर अचानक मेहमान आ गए और घर में गाजर तो रखी होती है और आप फटाफट बना सकते हो। तो देखिए अब मावा हमारा बनने की तैयारी में है, थिक होने लगा है। और इसको मैंने पाँच से छः मिनट लगी थी मेरे को। और ये देखिए अब पेन से छूटने लग गया है, तो मावा हमारा तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो, मैं इस तरह से दिखा रही हूँ आपको कि देखो मैं जैसे ही इसको लगा रही हूँ तो ये मेरे जो चमचा है उसके ऊपर ही चोंट के आ रहा है, तो मतलब हमारा मावा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो मैं अब फ्लेम कर दूँगी बंद और इसको ठंडा होने में इसको साइड में रख दूँगी। तो मैंने रख दिया कढ़ाई गर्म होने, मीडियम फ्लेम में रखी है। और जो मैंने गाजर क्रश करके रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे। मैंने गाजर ली थी 500 ग्राम और अब मैं इसके अंदर डालूँगी शक्कर। तो मैंने 500 ग्राम गाजर लिए तो 250 ग्राम मैं इसके अंदर शक्कर डालूँगी। और शक्कर पहले इसके लिए डालते हैं, इसका सेप मेरे को जो है वही चाहिए। हाँ, पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा पर सेप हमें चाहिए, हलवा नहीं बनाना है। इसके लिए शक्कर डालेंगे तो इसका सेप सही रहेगा। तो शक्कर के साथ ही इसकी बुंदाई करनी है। तो अभी मीडियम फ्लेम पे मैं इसको इसका पानी सोख होने तक इसको पकाऊंगी मैं। तो अभी मैं मीडियम फ्लेम करके ढक के रख देती हूँ दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद चेक कर रही हूँ कि गाजर ने और शक्कर ने मिलके कितना पानी अपना छोड़ा, आप देख सकते हो। तो अब ये पानी पूरा हमें ड्राई करना है और बीच बीच में चेक करते रहना, चलाते रहना है। तो इसी तरह से मैं गाजर का पानी सोख कर लूँगी पूरा, क्योंकि मैं बना रही हूँ आज कैरेट बॉल। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करें और सबको पसंद आने वाली है। तो ये देखिए पूरा पानी ड्राई हो गया है। अब इसकी बुंदाई करेंगे हम एक से दो मिनट तक। उसके बाद इसके अंदर डालूँगी मैं हाफ कप दूध।
दूध डाल के भी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसको भी ड्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट लगेगी अब। तो इसको फटाफट मिक्स कर लेंगे हम। तो दूध भी पूरा ड्राई हो गया तो अब मैं इसके अंदर डाली हूँ इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ऑप्शनल है, आपके बच्चों को पसंद नहीं है तो ना डालें। तो मैंने चौथाई चम्मच डाला था इलायची पाउडर, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से ड्राई हो चुका है, आप देख सकते हो। हमारा जो हलवा बना रहे हैं या कैरेट बॉल बना रहे हैं वही। अब इसके अंदर जो मैंने मेवा बनाया था आपको दिखा सकते हो कितना ड्राई हो गया। मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया था और एकदम दाना दाना मावा की तरह सेट हो गया, आप देख सकते हो। तो मैं इसको हाथों से पूरा क्रश करके डालूँगी क्योंकि इसकी गुठली बन जाती है। तो मैं हाथों से सब क्रश करके डाल रही हूँ और मैं पूरा इसके अंदर ऐड करूँगी। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। तो मैं इसके अंदर पूरा ही मावा इस तरह से ऐड कर दी हूँ। अब मैं इसको करूँगी अच्छे से मिक्स, अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अच्छी तरह से इसको मिक्स करने के बाद इसके अंदर डालूँगी मैं अब घी। तो इसके अंदर डाली मैंने आधी चम्मच घी और घी डालने के बाद एक दो मिनट इसको बस चलाते हुए पकाना है, ज़्यादा देर नहीं। और गैस की फ्लेम कर देंगे बंद और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। हल्का सा इसको ठंडा कर देते हैं, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो हमारे बॉल बनेंगे नहीं। तो अब इसके फटाफट बॉल बना लेते हैं हम। तो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप न्यू ईयर पार्टी में भी आप इसको बना सकते हैं। तो मैंने छोटी सी लोई ली और हल्के हल्के इसको घुमाया और ये देखिए बॉल की सेप में आ गया है। नींबू की साइज़ के बनाए मैंने सभी और सभी बना के मैंने तैयार कर लिया, आप देख सकते हो। अब मैं इसको कर रही हूँ गार्निश। तो मैं पिस्ता से गार्निश कर रही हूँ, आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप उससे गार्निश कर सकते हो और आप ऐसे भी खा सकते हो। तो देखिए इसका लुक देखिए कितना प्यारा है माशाअल्लाह, देख के मुंह में पानी आ रहा है ना। तो देर किस बात की, जाइए किचन में और फटाफट बनाइए। तो मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं, जब भी बनाती हूँ फटाफट उसी टाइम फिनिश कर देते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी नहीं आएगी मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएं और आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो मेरे को कमेंट करें, इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो आपको एक मैं बोल तोड़ के दिखा रही हूँ कि अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट बनाता ये, देख सकते हो आप। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है आप मेरे को कमेंट करके बताएं और मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआ में याद रखना। जब तक लिए अल्लाह हाफिज़।